So hello everyone, welcome back to Goldie's Kitchen.
इस सर्दियों के सीज़न में आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत ज़्यादा अमेजिंग सा इंस्टेंट बनने वाला आंवले का छुंदा, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा, बनाने में बहुत ही आसान, बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। बच्चे हो या बड़े, सभी लोग इसे बहुत ही चाव से खाएंगे। ऐसा हमारा आज का छुंदा बन करके तैयार होगा। और इसे बनाना इतना आसान है कि बिगनर्स हो या एक्सपर्ट, सभी लोग बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और सालों साल तक कैसे इसे स्टोर कर सकते हैं ये भी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में छोटा सा बेल आइकन होगा उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूले, ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं।
आंवले का बहुत ज़्यादा टेस्टी सा छुंदा बनाने के लिए हमने यहाँ पे आंवला लिया है। आधा किलो से ज़्यादा हमने यहाँ पे आंवला ले लिया है। और मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर दो तरीके के आंवले इस समय आपको मार्केट में मिल रहे हैं। एक है छोटे वाले और एक है बड़े। तो यहाँ पर बड़े वाले आंवले का मैंने इस्तेमाल किया है क्योंकि इसे ग्रेट करना पड़ता है। छोटे वाले आंवले को थोड़ा ग्रेट करने में टाइम लगता है, लेकिन मैं इसे कच्चा ग्रेट नहीं करूँगी। बहुत लोग इसे कच्चा ग्रेट करते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से जो बड़ा वाला आंवला होता है ना, हमने वो लिया है। अगर आपको कुछ इस तरीके से छोटे आंवले मिले तो आप उससे भी बहुत ही बढ़िया तरीके से छुंदा बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दोनों का इस्तेमाल करूँगी, सिर्फ एक का नहीं, दोनों का इस्तेमाल करके इसे बनाऊंगी। तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं। तो मैं क्या करने वाली हूँ, इसे हल्का सा भाप दूंगी या बॉईल करूंगी, क्योंकि बॉईल और भाप देने से क्या होता है ना, इसका जो कड़वापन यानी कसैलापन है वो निकल जाएगा। और अगर आप इसे डायरेक्टली ग्रेट करके बनाते हैं तो उसका कड़वापन भी उसी तरीके से रहेगा। तो इसलिए आज मैं बहुत ही सिंपल सा तरीका लेकर के आई हूँ इंस्टेंट वाला, जो आप साल भर तक भी अगर इसे स्टोर करेंगे तो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा और बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं, इसे देख लेते हैं कैसे बनाना है। आंवले का बहुत ही इंस्टेंट, बहुत ज़्यादा टेस्टी सा छुंदा बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे। पैन में हमें डाल देना है दो गिलास पानी। मैं यहाँ पर आंवले को बॉईल करूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं, लगभग पाँच मिनट के लिए हमें इसे बॉईल करना है। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में डाल करके इसे एक सीटी बजा भी सकते हैं। फ्लेम को हमने ऑन कर दिया है और अब मैं इसमें डाल दूंगी आंवले। तो यहाँ पर मैं दोनों आंवलों को ऐड करूंगी, बड़े हो या छोटे, दोनों आंवलों का इस्तेमाल करना है। मार्केट में आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा आपको आंवले ही दिख रहे होंगे। तो आप अलग अलग वेराइटीज़ में आंवले के छुंदा बना सकते हैं, आंवले के गटागट, आंवले के मुरब्बा, आंवले का अचार। आपको सारे वीडियोस ना मेरी वीडियो के एंड में देख सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन होगा, वहाँ पर आपको मेरी रेसिपी मिल जाएगी। सो यहाँ पर पूरे आंवले हमने डाल दिए हैं। अब मुझे क्या करना है, इसे ढक देना है और ढक करके लगभग पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकने देना है। उसके बाद मैं इसे चेक करूंगी। अगर आप कुकर में इसे बना रहे हैं तो एक सीटी तक पकने दीजिएगा। सो फाइनली आंवले को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से आंवला बॉईल हो रहा है। तो इस स्टेज पे फ्लेम को करना है ऑफ और मैं आपको दिखा देती हूँ कि आंवला को कितना पकाना है। आंवले को ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप इसे ओवर कुक करेंगे तो इसे ग्रेट करने में आपको ऐसा लगेगा कि ये हलवा बन रहा है, तो हलवा हमें इसे नहीं बनाना, हम इसे रेसेदार छुंदा बनाएंगे। सो ये देखिए आंवला बस हमें इतना पकाना है कि बिल्कुल भी क्रैक ना हो, बस ये पक जाए, बस क्रैक नहीं होना चाहिए। ये देखिए एकदम परफेक्ट इस तरीके से आंवला हमें पका करके तैयार करना है। तो अब क्या करेंगे, इसका कुकिंग प्रोसेस हमें फटाफट से रोकना है। तो रोकने के लिए क्या करना है, अब मैं इसे फटाफट से ठंडे पानी में डाल दूंगी ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस पूरी तरीके से रुक जाए।
उसके बाद हम इसे करेंगे ग्रेट। तो यहाँ पर जो आंवले का पानी था ना, मैंने उसे साइड में रख दिया था ताकि मैं उसका इस्तेमाल कर सकूँ। आप क्या कर सकते हैं, आप उसे चाहें तो पी भी सकते हैं या फिर आप क्या कर लीजिए, आप चाहें तो अपने बालों को भी इसे अच्छे से वॉश कर सकते हैं। सो यहाँ पर आंवला पूरी तरीके से ठंडा हो गया है तो अब मैं फटाफट से इन्हें ग्रेट कर लेती हूँ। आंवले को ग्रेट करने के लिए मैंने यहाँ पे ग्रेटर और एक थाली ले ली है। तो अब हम फटाफट से आंवले को इस तरीके से ग्रेट करेंगे। आंवले को जब आप ग्रेट करेंगे ना तो ये देखिए कुछ इस तरीके से इसका रेसा गिरना चाहिए, क्योंकि ये आधा पका हुआ है और आधा कच्चा है। बस हमें इसका जो कड़वापन है दूर करने के लिए हमने इसे भाप देना है या फिर आप इसे बॉईल कर सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें इन्हें बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रेट कर लेना है। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सारे आंवले को बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रेट कर लिया है। तो अब बारी है इंस्टेंट वाला छुंदा बनाने की, जो टेस्ट में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होगा और आप इन्हें सालों साल तक कैसे स्टोर कर सकते हैं ये भी आपको मैं बताऊँगी। तो सबसे पहले करना क्या है हमें, तो अब हम यहाँ पर लेंगे एक पैन। आप चाहें तो नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इस रेसिपी को तैयार करने के लिए। मैंने यहाँ पे नॉर्मल पैन का इस्तेमाल किया है। पैन में हमें यहाँ पे कुछ भी ऐड नहीं करना है, हम इसमें डायरेक्टली ऐड करेंगे चीनी। तो आधा किलो हमने यहाँ पे लिया था आंवला, तो आधा किलो हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो लगभग दो से ढाई कप के करीब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी डालने के साथ साथ हम इसमें दो से तीन चम्मच के करीब पानी डाल देंगे। पानी इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि चीनी बहुत ही अच्छी तरीके से घुल जाए, और अगर आप इसमें पानी ऐड नहीं करते हैं तो जलने के चांसेस हैं। तो यहाँ पर हमें कंटिन्यूसली इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए, स्टर करते हुए हमें यहाँ पे चीनी को हल्का सा घुलने तक पकने देना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आंवला। सो फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हैं जो चीनी है वो हल्की सी घुल गई है। तो अब मुझे क्या करना है, इसमें डाल देना है आंवला। तो ये देखिए जो हमने ग्रेट किया था ना आंवला, वो पूरा ऐड करेंगे। याद रखना जितना हमने यहाँ पर आंवला लिया है उतना ही हमें यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल करना है। आपने मेरे चैनल पे आंवले का मुरब्बा देखा होगा जो बहुत लोगों को पसंद आया, आंवला गटागट लोगों को पसंद आया। और अगर आप आंवले का बहुत ज़्यादा टेस्टी सा जैम बनाना चाहते हैं ना, जो मार्केट में बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है, तो बहुत सिंपल तरीके से बस ऐसे ही उसे भी बनाना है। बस करना क्या है, इसे हमने ग्रेट किया है छुंदा बनाने के लिए, उसे पीस लेना है और चीनी की क्वांटिटी को आपको बढ़ा देना है और सेम प्रोसीजर है इसे बनाने का। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। वीडियो अगर आप चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताइए। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं आंवला और चीनी हमें बहुत ही अच्छी तरीके से डालने के बाद इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है और धीमी आंच पे हमें इसे कंटिन्यूसली पकने देना है। इसे पकने में लगभग 45 मिनट या एक घंटे लग सकते हैं। तो धीमी आंच पे बहुत ही पेशेंस के साथ इसे पकने देना है। ऐसा बिल्कुल मत करना कि आप छोड़ कर इसे कहीं बाहर चले जाना या फिर और कोई काम करना। बीच बीच में आप इसे चेक करते रहिए ताकि ये जले नहीं। और फिर उसके बाद मैं इसी तरीके से आपको बीच बीच में चेक करते हुए इसे दिखाते भी रहूँगी।
सो फाइनली आंवले का ये जो छुंदा है बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार हो गया है। लगभग 40 मिनट लगे हैं, धीमी आंच पे हमने इसे पकने दिया था और ये देखिए बिल्कुल जला नहीं है, बहुत ही अच्छी तरीके से ये पक गया है। तो अब हम इसे और ज़्यादा टेस्टी बनाएंगे। तो अब हमें इसमें डाल देना है सौंठ पाउडर, यानी कि अदरक का पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे। अदरक का पाउडर डालने से क्या होता है ना कि आंवला तो वैसे ही बहुत अच्छा होता है, अदरक का पाउडर डालने से सर्दियों में अगर आप इसे खाते हैं तो बहुत ही बेनिफिट का काम करता है, आपको सर्दी जुकाम बिल्कुल नहीं होगा। और आंवले में तो विटामिन सी बहुत ज़्यादा कूट कूट कर भरा ही होता है, तो इससे आपकी इम्यून सिस्टम भी बढ़ी रहेगी। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच के करीब हमने यहाँ पे सौंठ पाउडर ऐड किया है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं। अब हमें इसमें डाल देना है काला नमक आधा छोटा चम्मच के करीब। आप चाहें तो सेंधा नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आप इसे व्रत में खाना चाहते हैं तो सेंधा नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सर्दियों में जुकाम से बचने के लिए और इसे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हमने यहाँ पे जायफल का जो पाउडर होता है ना उसका इस्तेमाल किया है, ताकि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगे। सभी चीज़ों को अब हम अच्छी तरीके से करेंगे मिक्स, ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। और हमें इसे अभी लगभग पाँच से सात मिनट के लिए और पकने देना है। तो यहाँ पर फ्लेम को हाई कर दिया है और कंटिन्यूसली स्टर करते हुए हम इसे पकने देंगे लगभग पाँच से सात मिनट के लिए। आप चाहें तो यहाँ पर एक चम्मच घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे घी वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जो छुंदा यहाँ पर बन रहा है वो छुंदा आप सालों साल तक स्टोर भी करें और बिल्कुल ख़राब ना हो, ऐसा हमें छुंदा बनाना है। तो अब क्या करेंगे, इसे और अच्छे से पकने देंगे हाई फ्लेम पर। जैसे इसे पकेगा ना इसका कलर बदलता जाएगा।
सो फाइनली आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा टेस्टी सा हमारा आंवले का छुंदा बन करके तैयार हो गया है, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और जैसे जैसे ये ठंडा होगा ना ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो अब मैं करने वाली हूँ क्या, इसे फटाफट से मैं एक बोल में ट्रांसफ़र करूँगी और मैं इसे तो एंजॉय करने वाली हूँ गर्मा गर्म पराठे के साथ। गाइस पराठे के साथ बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगता है। आप चाहें तो इसे ब्रेड के साथ भी खाते हैं ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। जैम के तौर पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और गाइस अगर आप इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखना चाहते हैं ना तो आप इसे बहुत ही आसानी से रख सकते हैं, फ्रिज में रख सकते हैं, कभी ख़राब नहीं होगा गाइस, ये साल भर बहुत ही आसानी से चल जाएगा। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में आपने देखा कितना आसान है। इसमें सौंठ डाला हुआ है, हल्का सा नमक है, थोड़ा सा जायफल डाला है, तो ठंडियों के लिए बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, खाइए, खिलाइए, एंजॉय करिएगा। इस वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर दे दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में छोटा सा बेल आइकन होगा उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thank you for watching Goldie's Kitchen. Bye bye friends, मैं जल्दी मिलूंगी आपके लिए और भी नई नई इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेकर के। तब तक के लिए मैं तो जा रही हूँ इसे एंजॉय करने और आप देखते रहिए गोल्डीज किचन। Bye bye.